ये प्रेस वाले जिसमें चार-पांच चम्चे उनके सामने बैड़ जाते हैं और उनसे पूछते हैं नरेंदर मोदी जी नरेंदर मोदी जी आप आम कैसे खाते हो आप सुबह ओट के आम काट के खाते हो या चूस के खाते हो और नरेंद्र मोदी जवाब देते हैं मैं आम नहीं खाता हूँ मैं परमात्मा के मिशन पे हूँ मुझे परमात्मा ने बेजा है परमात्मा मुझसे काम करवाता है मैं कुछ नहीं करता हूँ उपर से ओर डर आता है और मैं काम करता हूँ नरेंद्र मोदी जी यह आपके कैसे परमात्मा है जो अदानी की मदद करवाते हैं अंबानी की मदद करवाते हैं और गरीबों के खिलाफ सरकार चलवाते हैं जगनात जी मोधी जी के भक्त है ये पहला चुनाव है जिसमें सम्विधान को एक तरफ खतम करना चाहता है और दूसरा तरफ बचाना चाहता है इंडिया गटबनन कह रहा है कि कुछ भी हो जाए हम सम्विधान की रक्षा करेंगे अमबेटकरजी के सम्विधान को हम रद नहीं होने देंगे खतम नहीं होने देंगे दूसरी तरफ बीजेपी के लोग रसेस के लोग कहते हैं कि अगर हमारी सरकार बन गई तो हम अमबेटकरजी के सम्विधान को फाड़ के फेक देंगे भाई और बहनों मैं नरेंद्र मोदी जी को रसेस के लोगों को कहना चाहता हूँ आपको जो सपने देखने देख लो मगर इस दुनिया में ऐसी कोई शक्ति नहीं है जो हिंदुस्तान के सम्विधान को खतम कर सकती है आजाओ मैदान में हम दिखाएंगे हिंदुस्तान के सम्विधान को कैसे खतम किया जाता है आप पुरा दम लगा दो इस सम्विधान को आप छू तक नहीं पाऊगे बाई और बहनों और इसा में बीजेपी है और बीजेडी है ये दोनों मिली हुई पार्टिया हैं ये दोनों एक जैसी हैं इनकी यहाँ पे पार्टनर्शिप है पान वाली पार्टनर्शिप है और इसा में सोच ये की है मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ मैं बीजेपी के खिलाफ लड़ता हूँ मेरे खिलाफ बीजेपी ने 24 केस किये है डिफरमेशन के केस क्रिमिनल केस दो साल की जेल करवादी मेरी लोकसवा की सज़स्यता ले गए 50 गंटे मेरा एडी ने इंवेस्टिगेशन किया इंटेरोगेशन किया मेरा घर उठा के ले गए जब ये मेरा घर ले गए मैंने इनको चाबी दी और इनसे कहा ये जो तुमारा घर है सरकारी घर है मुझे नहीं चाहिए मेरे हिंदुस्तान में करोणों घर है और इसा के जनता के दिल में मेरा घर है बाकी देश बाकी प्रदेशों के लोगों के दिल में मेरा घर है तुमारा घर नहीं चाहिए ले लो उठा के ले लो मगर भाईयों और बहनों यहां के जो चीफ मिनिस्टर है नवीन बाबू अगर सच मुझ में वो बीजेपी खिलाफ लड़ते हैं तो उनके खिलाफ केस क्यों नहीं हुए उनका घर क्यों नहीं लिया गया उनकी सदस्यता रद क्यों नहीं की गई उनका इंटेरेगेशन क्यों नहीं हुआ भाई और बहनों इंटेरिगेशन नहीं हुआ, घर नहीं जीना गया, सदस्याता नहीं लई गई, क्योंकि BJD के नवीन पतनायक जी, BJP के लिए यहां काम करते हैं, यह दोनों एक हैं, इनकी पार्टनर्शिप चल रही है, और बात साफ है, पार्टनर्शिप का लक्ष, और इसा के लोगों का जो धन है, आपकी जो माइन्स हैं, आपकी जो संपती है, उसको चोरी करने का है, अरब पती बनाने का है, नरेंद्र मोधी जी, अदानी जैसे लोगों को अरब पती बनाते हैं, यहां पे सरकार नवीन बाबु नहीं चलाते हैं, यहां पे सरकार दूसरा पी चलाता है, पांडियन जी चलाते हैं, और वो भी, वो भी, यहां अरब पती बनाने के लिए सरकार चलाते हैं, और इसा मे धन की कोई कमी नहीं है आप देखिए टेलेंगाना में पहले पार्टनर्शिप थी बी आरेस की और बीजेपी की वहां के चीफ मिनिस्टर बीजेपी का काम करते थे दबाव था डर था और पूरा का पूरा काम वहां के चीफ मिनिस्टर ने बीजेपी के लिए किया Congress Party खड़ी हुई Congress Party भी जेपी से लड़ी और भी आरेस से लड़ी और दोनों की हमने रीड की हड़ी तेलंगाना में तोड़ के दिखा दी आज तेलंगाना में अरब पतियों की सरकार नहीं है एक व्यक्ति का राज नहीं है आज तेलंगाना में जंता की सरकार है, करोनों रुपे गरीबों को दिये जाते हैं, महिलाएं फ्री में बस में गूम्ती हैं, सरकार जंता का काम कर रही है, जंता की बाज सुनरी है, वो ही हम औरिसा में करने जा रहे हैं. हमें अरब पतियों की सरकार नहीं चाहिए हमें औरिसा की जनता की सरकार चाहिए और हमारा लक्ष यह जो नवीन बाबुजी और नरेंद्र मोधी की पार्टनर्शिप है जो जिसको पान कहा जाता है इसको हम यहां औरिसा में तोड़ के फेकना चाहते हैं बाई और बेहनों नरेंद्र मोधी जी ने 22 लोगों के लिए काम किया 16 लाक करोड रुपे उन्होंने उनका माथ किया है कर्जा माथ किया है अब सवाल उठता है इंडिया गडबंदन की सरकार आएगी तो हम क्या करेंगे आज मैं आपको ये बताने आया हूँ हम करांतिकारी काम करने जा रहे है शायद और इसा के लोगों ने सपने भी सपने में भी नहीं देखा जो हम करने जा रहे हैं जिसको हम सच्चाई बनाने जा रहे हैं भाई और बेहनों पहला काम महालक्ष्मी योजना महालक्ष्मी योजना में हम हिंदुस्तान के सब गरीब लोगों की लिस्ट बनाएंगे किसान के परिवार मजदूर के परिवार छोटे विया पारियों के परिवार बेरोजगार युवाओं के परिवार की लिस्ट बनेगी और इस सामे करोणों लोग इस लिस्ट पे होंगे बाईयों और बहनों चार जून को हमारी सरकार बनेगी महालक्ष्मी योजना को महालक्ष्मी योजना को हम चालू करेंगे और चार जुलाई को और इसा में करोणों लोग सुभे अपने मोबाइल फोन पे अपना बैंक अकाउंट चेक करेंगे और बैंक अकाउंट के अंदर बैंक अकाउंट के अंदर पाँच जुलाई को खटाक से 8500 रुपे करोणों महिलाओं के बैंक अकाउंट में मिलेगा जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्तूबर, नुवेंबर, डिसंबर, जैनवरी, फेबरी, मार्च, एप्रल में चलता जाएगा खटा-कट, खटा-कट, खटा-कट अंदर 8500 रुपे महीने के साल के एक लाक रुपे करोणों महिलाओं के बैंक अकाउंट के अंदर हम डाल देंगे आप सोचिए, हिंदुस्तान की अर्द्विवस्ता एक जटके से चुरू हो जाएगी जो छोटे बिजनसेज, मिडल साइज बिजनस, जो GST से, नोट बंदी से, नरेंद्र मोधी ने नुकसान किया उसको ठीक करने के लिए हम आपके बैंक अकाउंट में पैसा डाल रहें सीधा, डायरेक्ट, डायरेक्ट, कैश, ट्रांसफर उसके अदानी से पैसा लेंगे, आपके बैंक अकाउंट में डालेंगे भाई और बैनों इससे होगा क्या, अदानी ने, अम्बानी ने, आपका पैसा लिया नरेंद्र मोधी जी ने उनको पैसा दिया, उन्होंने आपके पैसे को अमरीका में, जपान में, लंडन में खर्च किया, बड़े-बड़े बिसनस खरीदे, मैंशन मोटरसाइकल, स्कूटर आप यह चीज़ें खरीदऊगे और जैसे ही आपने यह चीज़ें खरीदना शुरू कियें वैसे ही हिंदुस्तान की फैक्ट्रियां जो आज बंद पड़ी हैं एक बार फिर शुरू हो जाएंगी और ओरिसा के युवाओं को मेड इन ओरिसा की फैक्ट्रियों में रोजगार मिलना शुरू हो जाएगा भाईयों बहनों हम सिर्फ गरीब महिलाओं को पैसा नहीं देंगे हम औरिसा के किसानों को मजदूरों को पैसा देंगे किसानों को गैरंटीड कानूनी मिनमम सपोर्ट प्राइस हम देने जा रहे हैं इसके मादियम से औरिसा के किसानों को हिंदूस्तान के किसानों को धान के लिए शुगर केन के लिए कपास के लिए अनाज के लिए पहली बार कानूनी मिनमम सपोर्ट प्राइस कम से कम दाम गैरंटी करके मिलेगा बाई और बैनों किसानों के बैंक अकाउंट में हम और पैसा डलने जा रहे हैं हम किसानों का कर्जा माफ करने जा रहे हैं अगर नरेंद्र मोधी अरब पतियों का कर्जा माफ कर सकता है हम किसानों का कर्जा माफ करेंगे और हम एक उद्योग तियार करेंगे जिसको हम कर्जा माफी उद्योग कहेंगे इसका काम पता लगाने का होगा कि किसानों को कर्जा माफी की जरूरत है या नहीं जब भी किसानों को कर्जा माफी की जरूरत होगी ये उद्योग हिंदुस्तान की सरकार को ओर्डर देगा और हिंदुस्तान की सरकार फिर से किसान का कर्जा माफ करेगी युवाओं को मैं कहना चाहता हूँ अगनिवीर योजना ने आपको भारी चोट पहुचाई पहली बार दो तरीके के शहीद बनाए मैं यहां से आपको कहना चाहता हूँ अगनी वीर योजना को इंडिया गडबंदन की सरकार फार कर कूरेदान में फेकने जा रही है हमें दो तरीके के शहीद नहीं चाहिए हर जवान को पेंशन मिलनी चाहिए हर जवान को कैंटीन मिलनी चाहिए हर जवान को सही ट्रेनिंग मिलनी चाहिए हर जवान को शहीद का दरजा अगर ज़रूरत हो हर जवान को शहीद का दरजा मिलना चाहिए बाईओं और बहनों अगनी वी रियोजना को रद करेंगे और ओरिसा के युवाओं को और हिंदुस्तान के युवाओं को मैंना कहना चाहता हूँ 30 लाख सरकारी नोकरियां खाली पड़ी है उनको हम भर के आप के हवाले कर देंगे भाई और बहनों मजदूरों को आज उरिसा में मन्रेगा के लिए 250 रुपए मिलता है 4 जून के बाद मजदूरों को 400 रुपए मिलेगा आशा अंगनवारी महिलाओं कि जो आमदनी है उसे हम धुगना करने जा रहे हैं और भाई और बहनों युवाओं को पहली नोकरी पकीश कीम में एक साल की नोकरी मिलेगी सारे के सारे ग्रैजुएटiders को बेरोजगार ग्रैजूएट्स को जैसे ही हम आपको पैसा देना शुरू करेंगे, हिंदुस्तान की अर्धेवस्ता शुरू होगी, Made in India, Made in Norissa शुरू होगा, ये मीडिया वाले कहेंगे कि देखिए, इंडिया गडबन्दन की सरकार गरीबों की आदत बिगार रही है, मैं इनसे कहना चाहता हूँ अगर आपने जादा कुछ कहा तो जो हम एक लाग रुपए दे रहे हैं हम उसको दो लाग कर देंगे आप लोग अदानी अमबानी के लोग हो आप लोग मोदी जी के चमचे हो हम आपकी बात नहीं सुनेंगे हम किसानों की बात सुनेंगे मज़ूरों की बात सुनेंगे बेरोजगार युवाओं की बात सुनेंगे आदिवासियों की बात सुनेंगे दलेतों की पिछडों की बात सुनेंगे हमारी सरकार 90% लोगों की सरकार होगी 10 साल नरेंदर मोदी ने एक परसेंट लोगों की सरकार चलाई जो जितना बोलना है आपको बोलना है बोलो हम गरीबों का काम करेंगे भाईों और बहनों मैं आपको धारन देना चाहता हूँ ये प्रेस वाले आपने नरेंद्र मोदी जी के इंटर्वियू देखे होंगे देखें वो जिसमें चार पांच चम्चे उनके सामने बैड़ जाते है और उनसे पूछते है नरेंद्र मोदी जी नरेंद्र मोदी जी आप आम कैसे खाते हो आप सुभे ओट के आम काट के खाते हो या चूस के खाते हो और नरेंदर मोदी जवाब देते हैं मैं आम नहीं खाता हूँ मैं परमात्मा के मिशन पे हूँ मुझे परमात्मा ने बेजा है परमात्मा मुझसे काम करवाता है मैं कुछ नहीं करता हूँ उपर से ओर्डर आता है और मैं काम करता हूँ नरेंदर मोदी जी यह आपके कैसे परमाथमा है जो अदानी की मदद करवाते हैं, अमबानी की मदद करवाते हैं, और गरीबों के खिलाफ सरकार चलवाते हैं. अच्छा, उरिसा का अपमान किया। औरिसा का कैसे अपमान किया। बताइए। आप बताईए जगनाथ जी के बारे में क्या कहा बीजेपी के नेता ने कहा है और औरिसा के हर व्यक्ति का अपमान किया है नरेंद्र मोदी जी कहते हैं मैं भगवान का काम करता हूं और उनके नेता कहते हैं कि जगनात जी मोदी जी के भक्त है आप सोचिए इनके दिमाग में कितना हंकार आगया है एक व्यक्ति कहता है मैं भगवान के लिए काम करता हूं और उनका चमचा कहता है कि नहीं नहीं भगवान इनके लिए काम करते हैं बगवान के लिए काम नहीं करते हैं तो ये इनकी सचाई है Constitution को समविधान को बचाना है मिलकर भहिया यहां पर हमारे candidates को जिताईए लोग सबाविधान सबागे candidates को जिताईए अमबेटकर जी का Constitution है उसकी रक्षा कीजिए और जंता की सरकार बनाईए दिल से आपका धन्यवा करता हूँ